Rajasthan में सात विधानसभा सीटों पर होने वाले उपचुनाव भजनलाल सरकार के लिए वकार का सवाल बन गए हैं। लोकसभा चुनाव के बाद प्रदेश की पांच विधानसभा सीटें खाली हो गई थी। उसके बाद पिछले दिनों सलूम्बर के बीजेपी विधायक अमृतलाल मीणा और कांग्रेस के रामगढ़ विधायक जुबेर खान के निधन से वो दो सीटें भी खाली हो गई। लिहाजा Rajasthan में अब कुल सात विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। इन सातों सीटों से चार कांग्रेस के पास थी, एक आरएलपी, एक बीजेपी और एक भारतीय आदिवासी पार्टी के पास थी। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं The Nagari News. हालांकि अभी तक इन सातों सीटों के लिए उपचुनावों की तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन बीजेपी और कांग्रेस दोनों ने ही कमर कस ली। Rajasthan में होने वाले उपचुनाव को लेकर विधानसभा की सीटों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। लोकसभा चुनाव के चलते पहले पांच सीटें खाली थी, फिर सात हो गई। जुबैर खान के निधन के बाद प्रदेश में कांग्रेस के विधायकों की संख्या छियासठ रह गई है। इन सात सीटों में सलूम्बर और रामगढ़ के अलावा चौरासी, देवली उनियारा, खिवसर, दौसा और झुंझुनू सीट शामिल है। इनमें तीन विधानसभा सीटें देवली उनियारा, दौसा और झुंझुनू सीट कांग्रेस के पास थी, जबकि खिवसर विधानसभा सीट राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी और चौरासी विधानसभा सीट भारत आदिवासी पार्टी के खाते में थी। इसके अलावा सलूम्बर विधानसभा सीट से बीजेपी के विधायक अमृतलाल मीणा और रामगढ़ विधानसभा सीट से कांग्रेस जुबेर खान जीते थे। बीजेपी उपचुनावों को लेकर कांग्रेस की सीटों में सेंध लगाने में जुटी हुई है। बीजेपी उपचुनावों को लेकर संगठन स्तर पर जोर शोर से तैयारियां कर रही है। इसके लिए इस बार खास रणनीति तैयार की जा रही है। हाल ही में Rajasthan बीजेपी की कमान संभालने वाले Madan Rathore के लिए उपचुनाव पहली अग्नि परीक्षा है। प्रदेश अध्यक्ष Madan Rathore मीडिया से बात करते हुए बोले थे, इस बार कांग्रेस को उपचुनावों में अपनी चार सीटों को बचाने में जोर आएगा। बीजेपी सभी सातों सीटों पर जीत दर्ज करेगी। बीजेपी के लिए कांग्रेस के खाते वाली सभी सीटें हासिल करना मुश्किल है, क्योंकि वो कांग्रेस की परंपरागत सीटें हैं। इसी तरह से खिवसर लंबे समय से आरएलपी के कब्जे में है। वहीं आदिवासी इलाके की चौरासी सीट आदिवासी समाज की उभरती हुई नई पार्टी भारतीय आदिवासी पार्टी के प्रभाव में, लिहाजा बीजेपी को सभी सीटों पर जबरदस्त मेहनत करनी होगी। बीजेपी के नए अध्यक्ष के लिए इन सीटों पर उलटफेर करना खासा मशक्कत भरा है। उपचुनावों को लेकर बीजेपी ने सभी सातों सीटों पर फोकस तेज कर दिया है। पिछले दिनों प्रदेश अध्यक्ष Madan Rathore, प्रदेश प्रभारी राधा मोहन दास अग्रवाल, सह प्रभारी विजया राहटकर ने दौरा कर ग्राउंड रिपोर्ट तैयार कर ली है। बीजेपी प्रदेश महामंत्री श्रवण सिंह बागड़ी ने कहा कि पार्टी के कुछ कार्यक्रम नियमित चलते रहते हैं। जिन सीटों पर उपचुनाव होने हैं वहां पर पार्टी ने तैयारी शुरू कर दी है। प्रदेश में जिस तरह से पिछले नौ महीने में भजनलाल सरकार ने काम किया है, उसके बाद आम जनता में बीजेपी के पक्ष में माहौल है। जिन सात सीटों पर उपचुनाव होने हैं वहां पर भले ही छह सीटों पर अन्य पार्टियों का कब्जा रहा हो, लेकिन हमें पूरा भरोसा है कि सभी सात सीटों पर कमल खिलेगा। उपचुनाव के लिहाज से पिछले कई उपचुनावों में खराब परफॉर्मेंस से जूझ रही बीजेपी की कोशिश होगी कि इस बार वो ज्यादा से ज्यादा सीटें जीतकर विधानसभा में सदस्यों की संख्या 114 से और ज्यादा बढ़ाए। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।